नमस्ते दोस्तों, इंस्टर्खनल टेक एजुकेशन चानल में मैं डॉक्टर आमोल आपका स्वाकत करता हूँ आज मैं आपके लिए एक ऐसे टूल्स के बारे में जानकर देने वाला जो कि आपको अपने टीचिंग के लिए बहुत ही जादो उसपूल होने वाला है तो सबसे पहले ये टूल्स क्या काम करता है वो मैं बताता है ये टूल्स जो है वो वीडियो को टेक्ट में कनवर्ट करता है आप कोई भी एक वीडियो अपलोड करके आप उसको टेक्ट में कनवर्ट कर सकते हैं ये आपके teaching के लिए भी useful होने वाला है, साथे साथ आपको PPT बनने के लिए useful होने वाला है, और सबसे important जो भी यूटूबर्स हैं, जिनको बहुत सारे problem आती कि मेरे script का है, मैं script कैसे तयार कुरूँ, तो ये video जो है वो आपके script को भी बना के देगा, तो चलिए दोस्ता हम लो get started बोलना, जैसे आप get started बोलोगे, तो इस तरह से आपके सामने दीखाई देगा, तो ये क्या करता है, तो कोई भी एक video को audio में कैसे convert करके देता है, तेक्स्ट में convert करके कैसे देता है, ये आज हम लोग देखने वाले, तो सबसे पहले इस जगा पे जाके transcribe now के उपर click कर, इस जगा पे आपको एक तो drop file करने, आप drag करके file कर सकते हैं, या आप लोगों को क्या करना है कि इस जगा पे जाके uploader file करना है, तो मेरे पास जो upload है, वो file इसको upload करता हूँ, तो इस तरह से हमें ये दिखाई देती कि ये file दिखाई देती, आप replace भी कर सकते हैं इस file को, language, क English में ही मुझे convert करना है, तो English में करूंगा, मैं robot नहीं हो, ये बताने के लिए मुझे I am a human, इस तरह से इस जगा पे click करना पड़ेगा, और start transcription की process को हमें शुरू करना पड़ेगा, तो ये जो tool है वो बहुत ही ज्यादा useful, teachers के लिए तो है, क्योंकि उसको PPT बनाने के लिए अपने teaching materials को explore करने के लिए, अपनी script तैयार करने के लिए बहुत ही ज्यादा useful है, सबसे ज्यादा important जो है, वो बहुत सारे YouTubers है, जिनको ये पता नहीं होता है कि मैं अपने script में क्या क्या बताओ, या मेरे वीडियो में क्या बताओ, तो आप किसी एक बनाय बनाय वीडियो के script को भी आप इस तरह से transcribe करके, या transcription करके आप उस text को आप अच्छी तरह से use कर सकते, तो आप देख सकते हैं, इस जगह पे, reverse side is a transcribing, प्रोसिक चल रहे, 0% है, जैसे ये rendering होता है, तो वो पूरे हमें script, 30 second की script आपके सामने बताता है, आप देख सकते ही कि, इस जगह पे script दिखाई देती, तो इस तरह से हमारे पास script है, आप copy to clipboard भी कर सकते हैं, या इस जगह पे जाके आप download कर सकते हैं, जैसे download आप download नहीं करनी है, तो आप इस जगह पे जाके copy करके, आप word file में जाके उस script को इस तरह से paste कर सकते हैं, और अगर आप देखेंगे तो इस जगह पे यह paste हुई है, तो this is how we see, तो यह इस तरह से एक आपके सामने script है, आप जाके उस script को आच्छी तरह से modify करके, आप अपने videos में बना सकते हैं, या notes prepare कर सकते हैं, तो यह बहुत ही ज़्यादा useful है, तो आशा करता हूँ कि आपको यह tools बहुत अच्छा लागा होगा, तो मे तेरी चैनल को सबस्क्राइब कीजिए, धन्यवाद,